अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, यदि आप कतर में रहते हो और कतर के अहम तरीन खबरों से हमेशा वाकिफ़ रहना चाहते हो तो ये वीडियो को बिना स्किप का पूरा देखिए। चैनल पर नए हो या फिर पहली बार आए हो, चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए ताकि आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आपको हमेशा फ्री में दोस्तों मिलती रहे। तो साथियों, आज की वीडियो में सबसे पहली जो खबर आपको मैं सुनाने वाला हूँ साथियों, वो कतर के आमिर के तरफ से आ रही है। तो कतर की जो आमिर है आमिर है दोस्तों, कतर के आमिर शेख तमीम बिन हमद थानी साहब के तरफ से बधाइयाँ दी गई, कॉन्ग्रेचुलेसन कहा गया। फ्रेंच फ्रांस के जो प्रेसिडेंट है French Republic of Emmanuel Macron, दोस्तों दोबारा वहाँ पे इलेक्शन हुआ था। इलेक्शन के दौरान वो फिर से दोबारा वहाँ पे प्रेसिडेंट चुने गए, जिसके वजह से जिसके वजह से साथियों कतर के आमिर साहब ने उसे बधाइयाँ दी, फ़ोन पे बात की और उनको बधाइयाँ दी गई। अगली खबर दोस्तों जो आ रही साथियों, जो साथियों वीडियो की स्क्रीन पे फोटो आप देख रहे हो, ये वेंडोम मॉल का ये फोटो है। तो वेंडोम मॉल के तरफ से दोस्तों ऑफिशियली आज बताया गया है कि लगभग 560 स्टोर वहाँ पे खोला जाएगा इन 30 डोम्स में। तो ये दोस्तों डोम्स वहाँ वहाँ का आपको मैं कुछ दिन पहले ही बताया था कि ये बहुत ही बड़ा मॉल का उद्घाटन किया गया जिसका नाम है वेंडोम कतर में। इसमें लगभग 560 जो स्टोर इसमें होंगे। अगली खबर दोस्तों जो आ रही है वो कतर वेदर डिपार्टमेंट की तरफ से आ रही है, यानी कतर मेट्रोलॉजिकल डिपार्टमेंट की तरफ से आ रही है। तो कतर मेट्रोलॉजिकल डिपार्टमेंट की तरफ से दोस्तों आज बताया गया है कि मौसम थोड़ा क्लाउडी होने वाला है, यानी दोस्तों बहुत सारे जगहों पे आपको बादल वगैरह दिखने वाला है, बहुत सारे जगहों पे रिमझिम बारिश होने की संभावना है और बहुत सारे जगहों पे थोड़ी आंधी वगैरह तूफान वगैरह चलने की संभावना है। तो जाहिर सी बात है साथियों, मौसम में थोड़ी तब्दीलियाँ होंगी, मौसम थोड़ा ठंड होने वाला है। कतर मेट्रोलॉजिकल डिपार्टमेंट की तरफ से ये बातें बताई गई। अगली जो अपडेट आ रही है दोस्तों, बहुत ही बड़ी खबर है साथियों, जो कि हमद इंटरनेशनल एयरपोर्ट से आ रही है। तो हमद एयरपोर्ट पे साथियों कस्टम डिपार्टमेंट की तरफ से स्मगल की सामाने को जब्त किया गया, जिसे कहते हैं सबू। तो जो वीडियो के स्क्रीन पे फोटो देख रहे हैं दोस्तों, इसे सबू कहा जाता है और ये नारकोटिक सब्सटेंस होता है, यानी ये इलीगल होता है और नशे की ये पदार्थ होती है। तो फिलहाल दोस्तों इसे जब्त किया गया है, एक पैसेंजर के द्वारा इसे लाया जा रहा था, वहाँ कस्टम डिपार्टमेंट की तरफ से ये पकड़ा गया। फिलहाल इसे जब्त कर लिया गया है, जो भी जो शख्स इसमें शामिल था उसे गिरफ्तार कर लिया गया और उससे पूछताछ की पूछताछ की जा रही कि और कौन कौन इसमें शामिल थे। अगली खबर की ओर साथियों चलते हैं। अगली खबर दोस्तों जो आ रही साथियों, वो एक्सपर्ट के लिए थोड़ी बढ़िया खबर है दोस्तों। एक्सपर्ट के लिए वहाँ पे जो एक्सपर्ट वहाँ पे काम करते हैं तो उसके लिए गवर्नमेंट की तरफ से वहाँ पे इस वहाँ पे एक्सपर्ट को बच्चों के लिए गवर्नमेंट स्कूल में एडमिशन लेना, अब वहाँ पर रजिस्ट्रेशन करना आप करवा सकते हैं। तो इसके लिए ministry of education and higher education की तरफ से दोस्तों ये अनाउंसमेंट किया गया था कल के दिन ही, जिसमें से जो एरिया में जो स्कूल होंगे जैसे कि अल समल सिटी, दुक्कन सिटी, अल करना, अल गोवरिया, अल जुबरा, अल खरसा, अल कबान, अल जमलिया, अल रवादत रसीद, तो इन सभी जगहों पे जाके आप बच्चों का एडमिशन वगैरह करा सकते हैं, चाहे वो लड़का हो या लड़की हो, कोई भी हो, रजिस्ट्रेशन आप करवा सकते हैं।
तो दोस्तों ये <clears throat> यदि आपका बच्चा वहाँ पे पढ़ता है तो जाके एडमिशन करवा सकते हैं। ये तो पहला वन का जो रजिस्ट्रेशन होगा ये 9 जून 2022 तक दोस्तों ये चलेगा और दूसरा फेज जो स्टार्ट होगा ये पंद्रह ये बिगिन होगा ये 15 मई अंटिल मई 26 2022। तो जो लोग भी करवाना चाहते हैं जाके करवा सकते हैं एडमिशन वगैरह। अगली जो अपडेट दोस्तों आ रही है वो बहुत ही बुरी खबर है साथियों, काफ़ी दर्दनाक खबर है क्योंकि ये सऊदी अरेबिया से आ रही है। तो सऊदी दोस्तों जिनकी फ़ोटो वीडियो के स्क्रीन पे आप देख रहे हो ये सऊदी अरेबिया में उम्रा करने वाले लोग थे जिसके वजह बस में और ट्रक में टक्कर हो गई थी, जिसके वजह से लगभग आठ लोगों की मारे जाने की खबर आ रही है और लगभग तैंतालीस लोग इसमें घायल, अभी भी घायल है। ये मदीना शहर में ये क्रैश हुआ है जिसके वजह से बहुत सारे लोग मारे भी गए, लगभग आठ लोग और बहुत सारे लोग इसमें घायल भी हैं। तो ये कुछ अपडेट्स थी, कुछ खबरें थी जो कि कतर से आ रही थी, मैंने अब तक शेयर किया। आशा करता हूँ वीडियो आपको अच्छी लगी हो। वीडियो अच्छी लगी वीडियो को लाइक करें, दोस्तों के साथ शेयर करें ताकि और भी लोगों को इसकी जानकारी हो सके। मिलते साथ ही नेक्स्ट वीडियो पर। अल्लाह हाफिज़।